Oxygen O S eleven point two point four point four for the OnePlus nine R.
बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।
हेलो दोस्तों नमस्कार। अगर आप OnePlus nine R smartphone के यूजर्स हैं तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आपके डिवाइस के लिए क्या कुछ खास देखने को मिल जाता है इस नए अपडेट में, क्या आपको यहां पर फिक्सेस देखने को मिल जाते हैं और क्या कुछ सिक्योरिटी फीचर लेवल देखने को मिल जाता है। सबसे पहले बात करूं मैं चेंज लॉग के बारे में, तो इसके चेंज लॉग में आपको सिस्टम के अंदर optimize the overheating control management of third party app, third party application के मैनेजमेंट को लेकर के यहाँ पर ये अपडेट दिया गया है, जो कि ये जो अपडेट में ओवर हीटिंग का इशू था वो सभी सीरीज पर था और सभी को ये अपडेट देखने को मिल रहा है। परंतु मैं आपको बता दूं OnePlus nine are को ये जो अपडेट मिला है इसके बावजूद भी डिवाइस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हीट तो खैर नहीं हो रहे हैं, परंतु बैटरी ड्रेनिंग का इशू उनमें अभी भी देखने को मिल जाता है, तो जिसको लेकर के OnePlus को और भी ज़्यादा फिक्सेस करने की आवश्यकता है। फिलहाल में आप अगर बैटरी सेवर मोड का यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग का इशू काफ़ी हद तक कम देखने को मिल जाता है। और अगर आप गूगल के फोकस मोड का यूज़ कर लेते हैं डिजिटल वेलबींग के अंदर जो देखने को मिलता है, तब आपका डिवाइस और भी ज़्यादा कम बैटरी ड्रेन करेगा। इसी के साथ optimize the experience of quick reply in some scenarios. अगर आप social media app Telegram, WhatsApp जैसे का यूज करते हैं उसमें आपको Quick Reply का ऑप्शन देखने को मिलता है ऊपर से, वो कभी कभी शो नहीं हो रहा था, कभी कभी उस पर अगर आप टैप कर रहे थे तो वो उस एप्लीकेशन को ओपन नहीं कर पा रहा था, तो इस चीज़ को भी फिक्स कर दिया गया है। साथ में सिक्योरिटी पैच लेवल जुलाई मंथ का देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है। इसी के साथ जून मंथ का आपको जी एम एस पैक भी देखने को मिल जाता है। और फिक्स नॉन इशूज के नाम पर यहाँ पर स्टेबिलिटी लाई गई है हर बार की तरह, जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसी के साथ एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर एक नया फीचर्स ऐड किया गया है। एम्बिएंट डिस्प्ले में जो A O D का फीचर्स देखने को मिल जाता है उसमें आपको स्क्रीनशॉट लेने का फीचर्स देखने को मिल जाता है। अब अगर आप कैनवास मोड का सेटअप कर लेते हैं, उसके बाद उसकी अगर आप पिक लेना चाहें तो A O D mode पर पिक ले सकते हैं। साथ में A O D में आपको Bitmoji का भी फीचर्स ऐड हुआ देखने को मिल जाता है, जिसको अगर आप पाना चाहते हैं तो आप सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद कस्टमाइजेशंस पर टैप करते हुए क्लॉक ऑन एम्बिएंट डिस्प्ले पर टैप करेंगे तो Bitmoji का एक नया फीचर्स देखने को मिल जाता है। इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और ये गूगल प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड कराएगा। उसके बाद अपनी आईडी बनानी है और उसके बाद पूरा का पूरा इसका सेटअप कर लेना है। तो ये कुछ चीज़ें आपको इस अपडेट पर देखने को मिल जाती हैं। परंतु मैं आपको बता दूं, ये अपडेट अगर आप अपने डिवाइस पर कर लेते हैं और अगर आपको कोई इशू देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपका क्रैश हो रहा है, यूट्यूब या फिर कुछ और, तो उसके लिए आप अपने डिवाइस को एक बार फैक्ट्री डेटा जरूर कर दें, क्योंकि वो इशू आपके एप्लीकेशन का हो सकता है। परंतु यहाँ पर अपडेट पूरी तरह से सही है, अपडेट में कुछ ज़्यादा इशू देखने को नहीं मिले हैं, केवल बैटरी ड्रेनिंग को लेकर के इशू देखने को मिला। और इसके अलावा कोई इशू देखने को नहीं मिलता है। बैटरी ड्रेनिंग के इशू को भी मैंने फिक्स करने का तरीका बता दिया है, तो उस तरीके से आप उसे फिक्स कर सकते हैं। आप इसे अपडेट करना चाहें तो आपको सेटिंग के अंदर सिस्टम में आपको ये अपडेट चेकआउट हो जाएगा, नहीं तो आप ऑक्सीजन अपडेटर के द्वारा भी अपडेट कर सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से भी आप इसे डाउनलोड करके अपडेट करा सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें, साथ में चैनल सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।